रोहिड़ा के एक प्रजापत परिवार ने दीपावली पर बनाए हाथों से करीब अस्सी हजार मिट्टी के दीपक। कोरोना काल में रोजगार ठप होने के बाद अब दीपावली पर परिवार को रोजगार की जगी आस। Sirohi जिले के पिंडवाड़ा तहसील स्थित रोहिड़ा गांव के एक परिवार द्वारा इस दीपावली पर रोजगार की आस से हाथों से मिट्टी के करीब 80 हजार दीपक बनाए हैं। वहीं कोरोना काल के बाद अब परिवार को आस जगी है कि इस दीपावली पर कहीं न कहीं इनका रोजगार बढ़ेगा और घर परिवार को चलाने में आसानी रहेगी। make in india के तहत रोहिड़ा के छगन प्रजापत, धनाराम प्रजापत के परिवार ने मिलकर इन दीपक का निर्माण किया है। लोकेश प्रजापत ने जानकारी देकर बताया कि कोरोना काल में मध्यम वर्ग के लोगों के कमाई व व्यापार पर काफी असर पड़ा है। साथ ही पिछले एक डेढ़ साल से परिवार को काफी समस्याएं भी आई है। वहीं इस बार की दीपावली में मिट्टी के करीब अस्सी हजार दीपक का निर्माण किया है, जिससे अब आम जन इस हस्तकला को बढ़ावा देंगे और इससे हमें राहत मिलेगी। आजकल दीपावली के पर्व आते ही बाजारों में आपको तरह तरह के दीपक देखने को मिल जाते हैं, जिसमें चाइनीज दीपक सहित अन्य दीपक होते हैं। लेकिन आज भी हमारे समाज के कुछ लोग इस हस्तकला को जिंदा रखे हुए हैं। मिट्टी के दीपक बिकने से स्थानीय लोगों के रोजगार में भी बढ़ोतरी होगी। ऐसे में कोरोना काल में जिन लोगों के रोजगार ठप हो गया है, उनकी जिंदगी की गाड़ी को पुनः पटरी पर लाने के लिए आपको इन दीपक को खरीदकर इनका सहयोग करना चाहिए। वहीं make in india के तहत हस्तकला के तहत इन कला को जिंदा रखने के लिए आपका सहयोग इन लोगों को एक आस बनाएगा।